राधा मेरी स्वामनी मेर आधी तिरोडास जनम जनम महिदी जीओ स्णि बढ़सानो वास बच्धबहसाना अज एक आधसी का पावन और पवित्र दिन और आज के दिन हम आपको राधारानी की परेक्रमा जनाने के लिए आज बढ़साना ले कर के आये हैं तो आईए हमारे साथ परिक्रमा प्रारम करते हैं हमारी की सूरी जी का ध्यान करते हुए और इस परिक्रमा के माध्यम से अपने जीवन को धन्य बनाते हैं और आज मार्क शी स्माह के कृष्ण बख्खी की एकादसी, जिसको समझ संसार उत्पन्ना एकादसी के नाम से जानता है, तो आईए राधारानी कायस्मन करते हुए परिक्रमा प्रारंब करते हैं, सरप्रतम हमारे लाडली लाली के चंड़ों में प्रणाम, जैषो लाडली ल प्राइन से नोइ परप्त करते हैं राधारानी का इसमन करते हूं और आप मेरे साथ भने रहे ऊहिंद बार्फा में और जैसा कि आप मेरे पीछे दर्सन कर रहे हैं, यासे लाड़ी जी के मंदर के भी बड़े सुन्दर दर्सन होते हैं, आईए अब अपनी परिक्रमा को आगे बढ़ाते हैं और चलते हैं उस परिक्रमा में आगे जिसके लिए देवता भी तरस्ते हैं श्री राधे, श्री राधे, श्री राधे और अब हम परिक्रमा में आगे बढ़ते हुए सांक्री खूर की दरफ चल रहे हैं आईए हमारे साथ और मैं सभी आप भक्तों से एगनिवेदन करना चाहूँगा कि आप इस परिक्रमा को बीच में छोड़ करके ना जाएं क्योंकि परिक्रमा बीच में छोड़ने से अपराद लगता है और परिक्रमा में जो भी इस्थान पढ़ते हैं उनकी दर्सन करते हुए हम इस परिक्रमा को आज लगाएंगे और राधा-रानी के दर्सन करने के उपरांत इस परिक्रमा को विस्तराम देंगे तो आप बने रहे हैं हमारे साथ और बीच में इस वीडियो को आप छोड़ करके ना जाएं क्योंकि परिक्रमा बीच में छोड़ने से अपराद लगता है आईए हमारे साथ और सरपर्थम हमारी परिक्रमा पहुंचती है सीतला माता मंदिर पर जैसा कि आप दर्शन कर रहे हैं यह माता सीतला का बहुत ही सुन्दर स्थान है और आए राधारानी का ध्यान करते हुए कि शूरी जी का इसमन करते हुए परिक्रमा को पुन है आगे ले चलते हैं हमारो धन राधा स्री राधा स्री राधा कहते हैं कि यह परिक्रमा का सोभा कि उन्हीं को प्राप्त होता है जिनके उपर हमारी राधा ना निकरपा करती है तो आएए चलते हैं परिक्रमा में आगले पड़ाब की तरफ एक वार मुक्ती महरानी ने हमारे गोविन से एक प्रिश्न कर दिया कि महराज मैं सब की मुक्ती करती हूँ आप मेरी मुक्ती का मार्क बताएं मेरी मुक्ती कब होगी और कैसे होगी मुक्ती कहे ब्रजराज सो मेरी मुक्ति बताएЕ। ब्रुजरज ओड़ मस्तक लगये। मुक्ति है जाए। आधन तेरीं भी मुक्ति है जाएगी। तो सरपरदाम हम बर्ज रजरानी को प्रणाम करते हैं, जैहो रजरानी के। यह कोई साधारन रज नहीं है यह साख्यात वही रज है जहां हमारे गोबिंद ने अनेकों क्रीडाएं की हैं भगवान यहां खेले हैं यह वही रज है आईए हमारे साथ परिक्मा आगे की तरफ ले करके चलते हैं राधा राधा रटत ही सब व्याधा मिट जाएं कोट जनम की आपदा स्री राधे नाम सोजाएं हमारी राधा रानी को ऐसो नाम है कि कोई भी जीब अगर एकवार राधा नाम ले ले उसके समस्त जनमों की जो पीडाएं हैं जो बादाएं हैं उनका निवारन हो जाता है यहां से सीमा प्रारभ होती है बरसाना की प्रमुकिस्तान जिसको सांक्री खूर का जाता है उसकी तो आईए परिक्रमा में आगे बढ़ते हैं और आनंद लेते हैं उस इस्थान का जिसको सांक्री खूर का जाता है उचे उचे परवतों के बीच से रास्ता बड़ा ही सुन्दर लगता है चारों तरफ हरे भरे ब्रिक्ष और एकाज़ी का पावन और पवित्र दिन और आज परिक्रमा लगा रहे हैं हम राधारानी की और यह दर्सन आप जो कर रहे हैं यह प्रिजमेमा चैनल के माध्यम से कर रहे हैं और अब हमारी परिक्रमा पहुंचती है राम मंदिर यहां भगवान राम के माता जानकी के साथ बहुती सुंदर बिक्रे के दर्सन होते हैं और कहते हैं बर्साना का यह बहुती प्राचीन स्थान है तो आईए दर्सन करते हैं रागव सरकार के श्री राधे श्री राधे और यहां मैं आपको एक दर्सन और करा देना चाहूँगा यहां चित्रपट के मार्ध्यम से जो सागरी खूर की लीला हुई है उनको यहां बहुत सुन्दर तरीके से दर्साया गया है आप भी दर्सन करें बर्साना की अद्बुत लिलाओं के वाई अब दर्सन करते हैं रागविंद्र सरकार के जैहो मेरे प्रभू के अब हमने प्रवेश कर लिया है मंदर के अंदर और दर्सन करते हैं रागविंद्र सरकार के जैहो मेरे प्रभु की रामाय राम भद्रायो राम जंद्राय वेद से रगुनाथाय नाथायो शीताय अपतिय नमा यहां भगवान रागमित्र सरकार की बहुती सुन्दर दर्शन होते हैं और कहते हैं बर्साना की प्राची इस्थानों में से यह प्रमुकिस्तान है भगवान के चड़नों में प्रणाम मेरे ब्रजमेमा परवार के सभी भक्तों की दरब से रागवेंद्र सरकार के चड़नों में कोटी-कोटी प्रणाम जैहो मेरे प्रभु की दर्सन के उपरांत आईए अब परिक्रमा में आगे बढ़ते हैं अब हमारी परिक्रमा पहुँच चुकी है ठीक उस इस्तान पर जहां भगवान कृष्ण ने गोपियों की मटकी को फोड़ा था जैसा कि आप गोड के माध्यम से देख रहे हैं यह इस्तान सांक्री खूर के नाम से जाना आता है और यहां यह वही इस्तान है जहां भगवान ने गोपियों की मटकी फोड़ी है आईए चलते हैं उस इस्तान की दर्सन के लिए श्री राधे श्री राधे और कहते हैं यह कोई साधारण इस्तान नहीं है आज इवी इस परवस्थ से उस माखन की और उस दही की गंद आज तक आती है ये वही पर वस्थान है जहां हमारे शाम सुंद्र ने गोफियों की मटकी फूरी थी बादों के महीने में यह भूस सुंदर मेला लगता है और मटकी फूरे लिला यहां की जाती है आईए इस इस्थान को प्रणाम करते हैं जै हो मेरे श्याम जुंदर भगवाएं की राधा रानी की जै हो और इस इस्थान पर आज तक दही और माखन की गंद आज तक आती है इस इस्थान पर और दोनों परवतों के बीस में गिरा हुआ यह इस्थान जिसको सांक्री खूरका जाता, सांक्री माने सक्रा कहते हैं प्रेम गली या सांक्री या में दोना समाय इस रास्ते में दो व्यक्ती एक साथ नहीं चल सकते, केवल सिंगल सिंगल ही जाना होगा इधर जो आप देख रहे हैं ये श्याम सरूप में श्याम बंड का परवत है जिसको ब्रिजवासी भगवान कृष्ण का परवत कहते हैं और ये जो गौर बंड का परवत आप देख रहे हैं इसको ब्रिजवासी राधारानी का परवत कहते हैं उन दोनों परवतों के मद्दि से यह रास्ता है जिसको सांक्री खुरका आ जाता है आईए परिक्रमा में आगे बढ़ते हैं और थोड़ा समल के चलना होगा क्योंकि बहुत चिकना इस्थान है यह स्री राधे स्री राधे हमारो धनराधा स्री राधा स्री राधा हमारो धन राधा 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 हमारो धन राधा स्री राधा श्री राधा बरसाना में यह इस्तान अपने आप में बहुत एहमियत रखता है बहुत बड़ा इस्तान रखता है क्योंकि यहां साख्यात भगवान ने गोपियों की मटकी फोड़ी है और अब हमारी परक्वा पहुंचते हैं इस स्थान पर जहां रासमंडल बले हुए हैं और बाहदों के महीने में यहां हमारे प्रियाजू और लाल्जू की बहुत संदर लीलाएं होती हैं तो आईए इस स्थान को भी प्रणाम करते हैं जैहो मेरी श्याम संदर की जैहो मेरी लाड़ी की और अब हमारी परिक्वा पहुंचती है उस जगे जहां हमारी राधारानी की परमप्रिय सकी स्री चित्राजी बराजमान है इस गाउं को चिक्सोली कहा जाता है और यहां चित्रा सकी साख्यात बराजमान है ऐसा दिबिया गाउं है जिसको समझ संसार चिक्सोली के नाम से जानता है यहां ब्रणाशीयों के घर के आप दर्सन कीजिए क्योंकि कहते हैं हमारे ठाकुर्जी को ब्रजवासी अत्यन्त प्रिये हैं और ये घर उनी ब्रजवासियों के हैं जो यहां रहकर के निरंतर प्रभु की आरादना करते हैं और प्रभु का नाम इस्मरण किया करते हैं तो आईए परिक्रमा में पुन हैं, हम आगे बढ़ते हैं और अब हमारी परिक्रमा पहुंचती है, राधा रस्मंदिर, जो कि राधा सरोवर के पावंतर परवराजमान है, आईए दर्शन करते हैं, राधा रस्वियारी के श्री राधे, श्री राधे, श्री राधे भगवान के बहुत ही सुन्दर सुरूप के दर्शन यहां राधा रस्मंदिर में होते हैं, तो आईए दर्शन करते हैं भगवान के जैहो मेरे प्रभु की श्री राधे, श्री राधे और अब आप दर्शन कीजिए राधा रस्विहारी सरकार के अब उन्हें परिक्रमा में आगे बढ़ते हैं और आईए परिक्रमा में आगे बढ़ते हैं राधा सरूबर के आच्मन के लिए और कहते हैं इस राधा सरूबर को हमारी राधा रानी ने स्वेम अपने हाथों से खुदा था कहते हैं देव क्रतार्त रूपाये राधा सर्शे नमा त्रेलोक्षी पद मोक्षाय रम्मे तीर थाये ते नमा ऐसा पावन यह है राधा सरोगर जिसको गैवर गुंडा भी कहा जाता है आईए अब राधा सरोगर का पुन्यमई आच्मन करते हैं जै हो मेरी राधा रानी की बोल लाडली लाले की जै आईए अब उन्हें अपनी परिक्रमा में आगे बढ़ते हैं और मैं एक वार आपको यहां से उपर से इस राधा सरोगर की दर्सन करा जिता हूँ जो कि अपने आप में बहुत सुन्दर सरोगर है और इस सरोगर के विशे में कहते हैं कि राधा रानी ने श्वेम अपने स्री हातों से इस कुंड का निर्माण किया था और यह देखिए कितना सुन्दर सरोगर है यह जहां बंदर अनेकों क्रीडाएं करते हैं और भक्त इस सरोवर का आजमन करके अपने आपको धन्य अन्भव करते हैं आईए अपने अपनी परिक्रमा में आगे बढ़ते हैं और मैं आपको राधा सरोवर के पावंतर से मूर कुटी के भी दर्शन करा लिता हूँ जैसा कि आप पहाडी के उपर देख रहे हैं यह वही दिब्यस्तान है जहां हमारे स्याम सुंदर साख्यात मोर वन करके नाचे हैं और हमारी किशूरी जी ने स्वयम अपनी स्री हातों से भगवान को यहां लड़ू पवाये हैं यह वही दिव्यस्तान है जिसके आप दर्सन कर रहे हैं ब्रिज महमा चैनल के बाद्यम से बोर्कुटी के दर्सन के उपरांत आईए परिक्रमा में पुन है आगे बढ़ते हैं स्री राध है स्री राध है स्री राध है और अब हमारी परिक्रमा पहुँचती है मान मंदिर जैसा कि आप दर्सन कर रहे हैं ये वही दिभिस्तान है जिसको मान मंदिर कहा जाता है यहाँ हमारी लादली जी ठाकड़ी से एक बार मान करके बैठ गई और हमारी ठाकड़ी ने राधारानी को तो इसी इस्तान पर मनाया है, यहां मान विहारी सरकार के बहुत सुन्दर दर्शन है, तो आईए इन दर्शनों के उपरांत उन्हें अपनी परिक्रमा में आगे बढ़ते हैं। श्री राधे, श्री राधे, उत्पन्ना एकाजसी का पावन और पवित्र दिन और आज आप यह राधारानी की परिक्रमा दे रहे हैं, ब्रिज मेहमा चैनल के माध्यम से। और अब हमारी परिक्रमा पहुंचती है उसे इस्तान पर जहां दिब्वे महापुरसों की समाधिया बनी हुई है। कहते हैं, इन संतों ने हमारी राधारानी की आराधना करके साख्यात राधारानी को प्राप्त किया था। ये उन्ही दिब्वे संतों के यहां समाधिया बनी हुई है आई इनको भी प्रनाम करते हैं जैहो मेरे संत बखवान की संतों को प्रनाम करके उन्हें अपनी परिक्रमा में आगे बढ़ते हैं और मैं आपको एक बात और बताना चाहता हूँ जैसा कि आप मेरे पीछे देख रहे हैं यहां बानर भगवान बैठे हुए हैं और कहते हैं जैसे हमारे स्यामसंदर टेड़े मेड़े हैं ऐसे ही उनके बंदर जो बंदावन में हैं वो भी टेड़े मेड़े हैं वक्तों के चसमें आदी छीन लिया करते हैं परन्तों ये जो बंदर हैं ये हमारी राधारानी के बंदर हैं बहुत सांत किसी को कुछ कभी बुलते ही नहीं जो जैसे निकलता है प्रेम से निकल जाने देते हैं और कभी किसी को कोई परिशानी नहीं करनी पड़ती हैं यही मेमा है हमारी राधारानी की और यही इस इस्थान की भी मेमा है और अब हमारी परिक्तमा पहुंचती है महा प्रभुजी की बैठकपर स्री राधे, स्री राधे, स्री राधे, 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 और अब आप दर्शन कर रहे हैं महाप्रभुजी के बैठके जय हुए गुरुजी रादे रादे कहते हैं भूमी तत्व जल तत्व अगनी तत्व वायू तत्व ब्रह्म तत्य व्योम तत्य विश्णू तत्य भूरी हैं सनकादी सिद्धी तत्व आनंद प्रिशिद्धी तत्व नारद सोरेस तत्व सिव तत्व गोरी हैं प्रेमी कहें नाग और किन्नर को तत्व देख्यो सेस और महेस तत्व नेत नेत जोरी हैं कहते हैं कि हमारे श्याम सुंदर का अगर तत्त्त्त की बात करें तो श्याम सुंदर का तत्त्त्त हमारी स्री राधारानी है जो की संसार की सर्वोच सत्ता है उससे उपर कोई सत्ता होती ही नहीं है तो आईए परिक्रमा में आगे बढ़ते हैं और प्रियास करते हैं राधारानी की क्रपा प्राप्त करने का और परिक्रमा में यहां दर्सन होते हैं स्री राम जान की मंगल कुंज के, आप भी दर्सन कीजिए, बहुत सुन्दर दर्सन, और नीचे बावभूली नातप में परवार के सथे आप राजमान हैं, आईए अब चलते हैं आगे की तरफ, और अब हमारी परिक्रमा पहुचती है हितरास मंडल पर, और कहते हैं यहां हमारे प्रिया पीतम जू नित्ति रास करें हैं, स्रीधाम बरसाना में निरंतर आठों पहर हमारे प्रियाजू और लाल्जू नित्ति लीला करते हैं, इसमें कोई संदे नहीं है, क्योंकि यह इस्तान है ही ऐसा दिव्यव, जिसको समस्त संसार स्रीधाम बरसाना की रूप में जानता है, और जो आप मेरे पीछे यह ब्रक्ष देख रहे हैं, समस्त ब्रजबासियों का और संतों का ऐसा मानना है, कि यह मूर्टी मान संत हैं, जो ब्रक्ष के रूप में रहकर के यहां स्रीधाम बरसाना में निरंतर राधारानी का भजन किया करते हैं, ऐसा दिव्य स्थान है यह स प्रिक्रमामार्ग जो कि अपने आप में बड़ा अद्बुत लगता है। अब तो कृपा करो स्रीराधे। अब तो कृपा करो स्रीराधे। और मैं अब आपको भक्तों की सृधा की भी दर्शन करा देता हूं। जैसा कि आप देख रहे हैं, यह भक्तों की अचूट सृधा का प्रतीक है। यहां भक्त आगर के घर बनाते हैं। और हमारी लाड़ी जी की चर्णों में निवेदन करते हैं। कि हे किसूरी जी ऐसा ही घर हमें स्रीधाम बरसाना में मिले। हमें ब्रिजमंडल का बास मिले। ऐसी क्रपा हमारे उपर आप राधारानी करें। और उसी के प्रत्षरू भी है यहां घर बना करके जाते हैं। कि जब हम यहां दोबारा आएं तो ऐसा घर हमारा यहां स्रीधाम बरसाना में बन जाए। आए आप परिक्रमा में आगे बढ़ते हैं। और अब हमारी परिक्रमा पहुंचती है दानगड़ पर। यह लगवग साड़े पांच हजार साल पराना वही इस्तान है जहां श्याम संदन्य गोपियों को दान दिया है। आए भगवान के यहां दान विहारी रूप के दर्सन होते हैं तो आए दर्सन करते हैं भगवान के दान विहारी सरूप के। स्री राधे, स्री राधे। समस्त ब्रजमंडल में भगवान कृष्ने गोपियों से दान लिया है। और यहां इस इस्थान पर यह अकेला ब्रज का ऐसा इस्थान है जहां ठाकुर जी ने स्वेम गोपियों को दान दिया है। जब शामसंदर ने मटकी फोड़ी थी सांकरी खोर में तो हमारी राधारानी रूट करके यहां आकरके बैठ गए है। तो शामसंदर यहां राधारानी से मिलने के लिए तोकरी में चूडियां भर करके आए और सकी का भेश बना करके आए। बांसरी को ले लिया। भगवान ने यहां अपनी बांसरी को गोपियों को प्रदान किया दान के रूप में। यह वही दिब्यस्थान है। तो आईए दर्सन करते हैं भगवान के दान विहारी शरूप के। दान विहारी सरकार के। और अब दान विहारी भगवान के दर्सन के उपरांत उन्हें अपनी परकम्मा में आगे बढ़ते हैं। और अब हम पहुचने वाले हैं कुसल विहारी मंदर। तो आईए हमारे साथ चलते हैं कुसल विहारी भगवान के दर्सन के लिए। और अब हमने प्रिवेश कर लिया है कुसल विहारी मंदर में। आईए आपको दर्सन कराते हैं कुसल विहारी भगवान के। श्री राधे, श्री राधे, श्री राधे। श्री राधे, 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 श्री उस इस्तान पर जहां ब्रजाचार स्री नाराण भटजी ने साख्या तपश्या की थी जैसा कि आप दर्सन कर रहे हैं यह वही इस्तान है जहां स्री नाराण भटजी ने तब किया था और राधारानी के बिग्रे को इसी इस्तान पर प्रकट किया था बड़ा ही अद्बुदिस्तान आए परिक्मा लगाते हैं उन महापरसों की तप इस तलिकी श्री राध है श्री राध है जै हो मेरे प्रफुदि और अब हमारी परिक्मा पहुंच चुकी है राधा रानी मंदिर तो आईए प्रवेश करते हैं राधा रानी मंदिर के अंदर और दर्सन करते हैं राधा रानी के आप दर्सन कीजिए इन वक्तों के जो आज साख्या प्यारे शाम संदर को यहां राधारानी के दर्सन कराने के लिए ले करके आए हैं और अब हमारी परिक्मा पहुच गई है राधारानी के श्री चर्णों में और जैसा कि आप देख रहे हैं आज पूरा मंदिर प्रांगर भक्तों से खचाकच बरा हुआ है आज उत्पन्ना एकाची का पावन और पवित्र दिन और आज देश और विदेश से सर्दालू यहां श्री धाम बर्शाना पदारे हैं राधारानी के दर्शन के लिए आज रंगों रंगे कुपारों के माध्यन से मंदिर को बड़ा ही भव शरूप परदान किया गया है आज पर लील आले की जै राधारानी की जै आज उत्वन नाइकासी का पावन और पवित्र दिन और आज आप दर्शन कर रहे हैं हमारी राधारानी की स्रंगारार्ती के बहुत ही आद्वो जहां की आज शाम सुन्दर और राधारानी की आज हमारे प्रिया पीतम जू बहुत ही सुन्दर लग रहे हैं फेराधारानी तेरी आरेती गाउं और अभी आपने दर्शन की प्यारे शाम सुन्दर और राधारानी के और आज एकाजसी के दिन और राधारानी की स्रिंगारारती के दर्शन अपने आप में बड़े अद्वत दर्शन है आज पन्ना एक आज़सी के दन हमने और आपने जो राधारानी की परिक्रमा की रूप में जो आनंद प्राप्त किया वो आनंद हमारा आपको कैसा लगा हमें कमेंट के माद्धिम से बताएं और हमारी इस वीडियो को आप ज्यादा से ज्यादा लाइक करें ज्यादा से ज्यादा से शेयर करें ताकि सभी भक्तों तक यह परिक्रमा पहुंच सके और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि ऐसी अद्वत वीडियो आप तक पहुंच सके तो मिलते हैं ऐसी दिब्य और अद्वत वीडियो के साथ तब तक के लिए स्रीधाम बर्साना की पावन भूमी से जै जै श्री राद है